ये उस्व मनाने का विशेश अवसर है जैसे हमने स्वाधिन्ता के पचस्तरी वर्षव पूरी होने पर आजादी का अम्रुत महस्व के दोरान आपने देश की अतुलोनियो महानता और विभिदता पुर्ण संस्कृति का उस्व मनाया था काल के दिन हम संबिधान के प्रारों का उस्व मनाएंगे संबिधान की प्रस्तावना हम भारत के लोग इन सब्दों से सुरू होती है ये सब्द हमारे संबिधान के मूल भाव और तात लकतंत्रों को रेखांकित करते हैं भारत की लकतंत्री व्यवस्ता लकतंत्रों की पस्च लेकिन उस समय भी देश मेशू सासन तो था देश बासियों में निहीत चमताओं और प्रतिभाओं को उन्मुक्त बिस्तार देने के लिए उपयुक्त मुल्भूत सिधान्तों और प्रक्रियां को सरू प्रोदान कारने का कार्य चल ही रहा था सम्भिधान सभा ने सूसासन के सभी पहलूँ पर लोगवक तीन वर्ष तक विश्तरूत चर्चा की और हमारे राष्ट्र के मोहान आधारभूत ग्रण्त यानी भारत के सम्भिधान की रचना की आज के दिन हम सब देशबासी उन दूरदर्ची जनोनायों को और अधिकारियों का प्रुतग्योंता पूरभग समरण करते हैं जिन्होंने हमारा भव्व्यो और प्रेरयोक सम्भिधान के निर्माण में अमुल्य जगदान दिया था हमारा देश सतंत्रता की स्वताब्दी की और बढ़ते हुए अमृत काल के प्रारोंभीक दोर से गुजर रहा है ये एक युगांतो करी परिवर्तन का कलखंड है हमें अपने देश को नई उच्चाईयों तो ले जाने का सुनहरा अवस्वर मिला है हमारा लख्यों को प्राप्त करने के लिए प्रतेक नागरिक का यगदान महत्तपुर्ण होगा इसके लिए मैं सुभी देशपासियों से सुम्भिधान में नहीत हमारे मूल कर्तप्यों का पालन करने का उन्रोद करूंगे ये कर्तप्यों आजादी के सोब और सुपूरी होने तो भारत को एक बिक्सित राष्ट बनाने की दिशा में प्रतेक नागरिक के आवश्यक दाइत्यों है इस संदर में मुझे महात्मा गांधी का स्मौन होता है बापु ने ठीक ही कहा था जिसने केवल अधिकारों को चाहा है एसे कोई भी प्रोजा उन्नोती नहीं कर सकी है केवल ओही प्रोजा उन्नोती कर सकी है जिसने कर्तप्यों का धार्मिक रूप से पालन किया है मेरे प्यारे देशबासियों गणनत्र गिवस हमारा आधार्बूत मुल्यों और सिधान्तों को स्मौरण करने का एक महत्त पुर्ण अपसर है जोब हम उनमें से किसी एक बुनियादी सिधान्तों पर चिंतन करते हैं तो सभावीक रूप से उन्नोसोबी सिधान्तों पर भी हमारा ध्यान जाता है संस्कृती मान्योताओं और परमपराओं की बिविदोता हमारे लगतन्त्रों का उन्तरनिहित आयाम है हमारे बिविदोता का ए उस्षब सम्ता पर आधारी थे जिसे न्यायदारा संगरख्षित किया जाता है ये सब सतंत्रता की बाता बरण में ही संभव हो पाता है इन मुल्लों और सिधान्तों की सम्मगरता ही हमारी भार्योतियता का आधार है डक्टर बी आर अम्वेतकर के प्रबुध मार्गदर्शन में प्रभाहित इन मुल्भूत जीवन मुल्लों और सिधान्तों में रचिवसी संभिधान की भावधारा ने सभी प्रकार के वेदभाव को समाव्द करने के लिए समाजिक न्याय के मार्गफर हमें अडिक बनाए रखा है मैं ये उल्ले करना चाहूंगी कि समाजिक न्याय के लिए अनवरत जुद्धरत रहे श्री करपुरी ठाकुर्जी की जन्म सताब्दी का उस्व काली समपन्न हुआ है करपुरी जी पिछडे वर्गों के सबसे महान पक्ष्योंकारों में से एक थे जिन्होंने अपना सारा जीवन उनके कल्लान के लिए समर्पित कर दिया था उनका जीवन एक संदेश था आपने जोगदान से सार्भोजनिक जीवन को सम्पुरुद बनाने के लिए में करपुरी जी को आपने स्रधान जली और पित करते हूं हमारे गणतंत्र की मुल भवना से एक जूठ होकार 140 क्रोर से अधिक भारत बसी एक कुटुम के रूप में रहते हैं दुनिया के सबसे बड़े इस कुटुम के लिए सहो अस्तित्तो की भवना भूगल द्वारा थोपा गया बोज नहीं है बलकि समुहिक उल्लास का सहोश्रो थे जो हमारे गणतंत्र दिवस के उस्सों में अभिव्यक्त होता है इस सब्ताह के आरम में हाम सबने अज़ध्या में प्रभूश्री राम के जन्मस्तान कर निर्मित भव्य मंदिर में स्तापित मूर्ती की प्राणों प्रतिस्टा का अइतिहासिक समाहरो देखा भविस्व में जो इस घटना को व्यापक परिप्रेख में देखा जाएगा तो इतिहासिकार भारत द्वारा आपने सभ्यतागत विरासोत की निर्मित खोज में युगान्तो करी आयोजन के रूप में इसका विवेचन करेंगे उचित न्याइक प्रक्रिया और देश के उच्चोतम न्याइडोय के निर्मित के बाद मंदीर का निर्मान कार्यो आरमवो हुआ अब एक भव्यो संग्रोचना के रूप में सोभायो मान है ये मंदीर ना के बल जन जन की आस्ता को ब्योक्त करता है बलकि न्याइक प्रक्रिया में हमारे देशबासियों की ओगाध आस्ता का प्रोमान भी है प्यारे देशबासियों हमारे राष्ट्यों तेवार ऐसे महत्तोपुण अवश्वर होते हैं जो भाम अतीत पर भी दुरूस्टी पात करते हैं और भविश्यों की ओर भी देखते हैं पिछले गणत अंत्र दिवस के बाद के एक बर्श पर नजर डाले तो हमें बहुत प्रसंता होती हैं भारत की अध्यक्यता में दिल्ली में G20 सीखर सम्मिलोन का सफोल आयोजन एक अभुद पुर्ण उबलब्धी थी G20 से जुड़े आयोजनों में जोन समन्यों की भागीदारी विशेश रूप से उल्लोखे नियों हैं इन आयोजनों में विचारों और सुझाओं का प्रभाव उपर से नीचे की और नहीं बलकि नीचे से उपर की और था उस भव्यों आयोजन से एस सीख भी मिली है कि समन्यों नागरिकों को भी ऐसे गहनत था अंतरास्ट्यों महत्तों के मुद्धे में भागीदार बनाया जा सकता है जिसका प्रभाव अंतनत हो उनके अपने भविश्यों पर पड़ता है G20 सीखर समिलन के माजधम से ग्लोबाल साउद की आवाज के रूप में भारत के अभुदोई को भी बढ़ावा मिला जिससे अंतरास्ट्यों समबात की प्रक्रिया में एक आवश्यक तत्तों का समाबेस हुआ जब संग्सोद ने उतिहासिक महिला आरख्यों बिधयक पारिद किया तो हमारा देश स्त्री पुरु समानोता के आदर्शों की और आगे बढ़ा मेरा मनना है कि नारी सक्ति बंदन अधिनियों महिला ससक्तिकरण का एक क्रांती करे माजधम सिध्ध होगा इससे हमारे सासन की प्रक्रियाओं को बेहतर बनाने में भी बहुत सोहायोता मिलेगी जब सामुहिक महत्तों के मुद्धों पर महिलाओं की भागीधारी बढ़ेगी तो हमारी प्रसासोनिक प्राथमिकताओं का जनता की आवश्यकताओं के साथ बेहतर सामज़श्य बनेगा इसी अवधी में भारत चंद्रमा के दोखिन दुरूब के चेत्रों पर उतन्ने वाला पहले देश बना चंद्रयांत्री के बाद इस्रों ने एक सोरो मिस्वन भी शुरू किया हाली में अधित्तो एल्वान के सफलता पुर्वक हेलो और्बिट में स्तापित किया गया है भारत ने अपने पहले एक्सरे पॉलारी मेटर सेटलाइट जिसे एक्सपोस सेट कहा जाता है कि प्रखेपोन के साथ नई साल की शुरूआत की है ये सेटलाइट अंतरिक के ब्लाक होल जेसे रहस्यों का अध्धोयन करेगा बर्ष दो हजार चोबिस के दोरान उन्यों कोई अंतरिक अभियानों की योजोना बनाए गये है ये प्रसंता के विशो है कि भारत की अंतरिक यात्रा में उन्येक नई उपलोब्दियां हासिल की जाने वाले हैं हमारे प्रथो मानव अंतरिक उड़ान कार्योक्रम को गोगन जन्मिशन की तेयारी सुचारी रूप से आगे बढ़ रही है हमें अपने बग्यानिकों और प्रदग्य की विशेशोग्यों पर सोदेव गोर्ब रहाएं लेकिन आप ये पहले से कहीं अधिक उन्चे लोख्यों तोय कर रहे हैं और उनके अनुरू परिणाम भी हासिल कर रहे हैं भारत के अंतरिक कार्यकरम का उद्देश संपुन मानवता के कल्लान के लिए बिज्यान और प्रदग्य की की मुमिका को और अधिक बिस्तार तथा गेहराई प्रदान करना है इसरो के कार्यकरम के प्रती देशबासियों में जो उस्सहों दिखाई देता है उससे नई आसाओं का सौंचार हो रहा है अंतरिक बिज्यान के छेत्र में नई उपलिब्धियों ने जुबा पिढ़ी की कल्पना सक्ति को नई फौंक दिये है मुझे बिश्वा से कि हमारे बच्चों और जुबाओं में बड़े पेमानों पर बिज्यान के प्रती रुजान बढ़ेगा तो था उनमें बज्यानिक दुरुस्टिक और बिक्सित होगा अंतरीक बिज्यान की इन उपलिब्धियों से जुबाओं विशेशकार जुबा मोहिलाओं को ये प्रेरणा मिलेगी कि वे बिज्यान और प्रद्धोगी की को अपना कार्यक खेत्रों बनाए मेरे प्यारे देशपासियों आज का भारत आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है सुद्रूड और सोस्त और्थो व्यवस्ता इस आत्मविश्वास का कारण भी है और परिणाम भी हाल के बर्षों में सोकल घरिलू उत्पात की हमारी बुद्धी दर प्रमूख और्थो व्यवस्ताओं में सबसे अधिक रही है थोस आकलोन के आधार पर हमें पूरा विश्वासे की ये और साधन प्रदर्शन बोर्ष दोहजार चब्विश और उसके बाद भी जरी रहेगा ये बात मुझे विश्यस रूप से उल्लेखिनियों लगती है कि जीस दूर्गामी योजना दृस्टी से और्थो व्यवस्ता को गोती प्राप्त हुई है उसी के तहट विकास को हार दृस्टी से सुवावसी बनाने के लिए सुविचारित जनकुल्लान औभियानों को भी बढ़ावाद दिया गया है महामारी के दिनों में समाज के कमजोर बर्गों को मुफ़त खद्दन उपलवत कराने के लिए लागू जोजोनाओ का दाईरा सरकार ने बढ़ा दिया था बाद में कमजोर बर्गों की आबादी को संकुट से उबरने में सोहायता प्रदान करने है तू इन कुल्लान करी जोजोनाओ को जारी रखा गया इस पहल को और अधिक बिश्तार देते हुए सरकार ने 81 क्रोर से अधिक लोगों को आगले 5 साल तोक मुफ़त खद्दन उपलवत कराने का निन्यों लिया है समवत हो इतिहास में ए अपनी तरह का सबसे बड़ा जनकल्लान कार्यक्रम है साथ ही सभी नागरिकों के जिवन ज्यापन को सुगम बनाने के लिए उनेक समय बद्ध जोजोनाएवी कार्यनत की जा रही है घार में सुरोखीत और परियाप्त पेवजल की उपलवधता से लेकार आपना घार होने के सुरोख्या जनक और ववब्दक ये सभी बुनियादी नियुन्योतम आवो सकता है ना की विशे सुभी धाएं ये मुद्दे किसी भी राजनितिक या आर्थिक विज़ारधारा से परे है और इन्हें मानुविय दुरुस्ति कॉन से ही देखा जाना चाहिए सुरकान ने केवल जनकल्लान जोजनाओं का विश्तार और संबढ़धन ही नहीं किया है अपेतु जनकल्लान की अबधरना को भी नाया और्थ प्रदान किया है हम सब ये उस दिन गोर्व का अनुभव करेंगे जो भारत ऐसे कुछ देशों में सामेल हो जाएगा जहां सायधी कोई बेघोर हो सुवावसी कोल्लान की इसी सोच के साथ राश्टियों सिख्यानिती में दीजीटल विभाजन को पातने और बंचीत बरगों के विद्धार्थियों के हीत में सुमानोताग और आधारीत शिख्या व्यवस्ता के निर्मान को समूझीत प्रतमिकता दी जा रही है आयुस्मान भारत जोजना के बिस्तारित सुरुख्या कवज के तहट सभी लावार्तियों को सामिल करने का लख्य है इस सुरुख्षण से गरीब और कमजर बर्गों के लोगों में एक बहुत बड़ा विश्वास जगा है हमारे खिलाडियों ने अंतराष्टियों मंचोपर भारत का मान बढ़ाया है पिछले साल आयो जीत HCI खेलों में हमने 107 पदगों के नई कित्तिमान के साथ इतिहास रचा और HCI पेरा खेलों में हमने 111 पदग जीत है ये अतन्त प्रसंता की बात है कि मोहिलाई हमारी पदग तालिका में बहुत प्रभाव साली जगदान दे रही है हमारे स्रेश्टक खिलाडियों की सफलता से बच्चों को विभिन्नों चेलों में भाग लेने के लिए प्रणा मिली है जिससे उनका आत्मविश्वास बहुत बढ़ा है मुझे विश्वास है कि नई आत्मविश्वास से भरपूर हमारे खिलाड़ी आगा में प्यारिस ओलिम्पिक में और भी अच्छा प्रदर्शन करेंगे प्यारे देश्वासियों, हाल के दोर में विश्व में अनेक स्थोलों पर लड़ाईयां हो रही है और दुनिया के बहुत से हिस्से हिंग्सा से पिड़ी थे जो दो पोरोषपर विरोधी पोक्यों में से प्रोतेक मानता है कि केवल उसी की बात सही है और दुसरे की बात गलत है तो ऐसी स्तिती में सुमाधन परोक तौर्क के आधार पर ही आगे बढ़ना चाहिए दुर्भाक्यों से तौर्क के स्तान पर आपसी भोई और पुर्भाग्रोह ने भावविश को बढ़ावा दिया है जिसके कारण अनवरोत हिंगसा हो रही है बड़ी पेमाने पर मानोवियो तरास्दियों की उनेक दुखोत घटनाय हुई है और हम सोब इस मानोवियो पीडा स से उत्थन्त व्यत्ति थे एसी परिश्थिति में हमें भगवान बुद्धो के सारोगर्वित सब्दों का स्मरण होता है नहीं बेरेनों व्यरानी समन्ति दो कुदाचनम ओवेरेन चोज समन्ति एसो धमों सनन्तनों इसका वावार्थ है यहां कभी भी सोत्रुता को सत्रु माज्दं से सांत किया जाता है वार अत्रुता के माज्दं से सांत किया जाता है एक आदर्समात्रों नहीं जैखें बलकि ये एक स्पोस्ट संभावना है एही नहीं ओपेतु अनेक लोगों के लिए एक जीवन्त योथा थे हम आशा करते हैं कि संगर्ष में उल्चे छेत्रों में उन संगर्षों को शूल जाने तो था 37 स्थापित करने के मार्ग खोज लिये जाएंगे वह सिक परियावरण संकोट से उबर्ने में भी भारत का प्राचिन ज्यान विश्चो समुदाय का मार्ग दसन कर सकता है भारत को उर्जा के नभी करोणियों स्रोतों को बढ़ावा देने में अग्रोणी योगदान देते हु देखकार मुझे बहुत प्रस्वंता होती है भारत ने परियावरण के प्रति सोचेत जीवन सोईली अपनाने के लिए लाइप मुम्बेंट सुरू किया है हमारे देश में जोलबाय परिवर्तन के मुद्दे का सामना कान्ने में व्यक्तिगत बेभार परिवर्तन को अपनी जीवन सोईली को प्रकृति के अनुरूप ढाल कर अपना जोगदान दे सकते हैं और उन्हें एशा करने ही चाहिए इससे ना के बलभापी पिडियों के लिए प्रुथिपे का सुंगरुक्ण करने में सोहायता मिलेगी बलकि जीवन की गुणबत्ता भी बढ़ेगी प्यारे देशबासियों, हमारे स्वाधिनता के सो बर्ष पुरी होने तक की अम्रूत काल की अवधी के दोरान अभूत पुर्वय तेकनीकी परिवर्तन भी होने जा रहा है आर्टिफिशल इंटलिजेंस और मेसिंग लार्निंग जैसी टेकनीकी बदलाव और साधन गुति के साथ सूर्खियों से बाहर आकार हमारी दयनीक जीवन का अंग बन गए है के छेत्र में भविश्व से जुड़ी आसोंकाय चिंतित करती है लेकिन उन्हें एक उस्साहो जो नौक अपसर भी दिखाए देती है विश्यसकार जुबाओं के लिए हमारे जुबा बर्तमान की सीमाओं से पोरे जाकर नई संभा बनाए तलास रहे है उनके मार्क से बाधाओं को दूर करने और उन्हें अपने पूरी च्छमता का उपयोग करने की सुभीधा प्रदान करने के लिए हमें हार संभव प्रयाश करना है हमारी जुबा पिड़ी चाहती है कि सभी को अपसर की समानोता प्राप्तो ये समानोता से जुड़े पुराने सब्दोजाल नहीं चाहते हैं बलकि समानोता के हमारे अमुल्यो आदर्सों का योथात रूप देखना चाहते हैं बस्तों में हमारा जुबाओं के आत्मविश्वास के बॉल पर ही भाभी भारत का निर्मान हो रहा है जुबाओं के मनोमस्तिशकों को संभरने का कारियों हमारे सिख्षों गुण करते हैं जो सही और थमे राष्ट्रों का भविश्व बनाते हैं मैं अपने उन किसानों और मजदूर भाई वेहनों के प्रती आभार व्यक्त करते हूं जो चुपचाप मेहनत करते हैं तो था देश के भविश्व को बेहतर बनाने में बहुत बड़ा योगदान देते हैं गुणदंत्रों दिवस के पावन अपसर की पूर्व संधाफर सभी देशबसी हमारे सोसोस्त्रों बोलों पूलीस और अर्धो संधो बोलों का भी पुर्तो ज्योंता पूर्वक और विनंदर करते हैं उनकी बहादुरी और सतरकता के बिना हम उन प्रभाव सली उपलवधियों को प्राप्त नहीं कर सकते थे जो हमने हासिल कर ली है अपने बाणी को बिराम देने से पहले में नियाय पाडिका और सिबिल सेवाओं के सदश्यों को भी सुब कामनाई देना चाहती हूं बी देशों में निजुक्त भारतियों मिशनों के ओधिकारियों और प्रभासी भारतियों समुदाय के लोगों को में उनतंत्र दिवस की बधाई देती हूं आए हम सब योथा सकती राश्ट्रो और देसवाश्यों की सेवा में सोयों को समर्पित करने का संकल्प करें इस सुप संकड को सीध कारने के प्रयासे तो आप सोभी को मेरी हार्दिक सुप कामने धन्यबाद, जय हिंद, जय भारत